नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaNews28 में। आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों।
बहेड़ी उत्तर प्रदेश में डीएम बरेली ने बहेड़ी तहसील के बकौली गांव में लगाई चौपाल। बरेली के तहसील बहेड़ी के गांव बकौली में सरकारी स्कूल में डीएम नीतीश कुमार चौपाल लगाकर केंद्र व राज्य सरकार जन कल्याण की योजनाओं के बारे में बताया। वहीं स्कूल के अधूरे पड़े खरंजे व नाली को देखकर बीडीओ पंकज सिंह को फटकार लगा दी। डीएम ने कहा कि प्रमुख सचिव का कभी भी इस गांव का दौरा हो सकता है, अगर कोई भी कमी निकली तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। गांव में लगी चौपाल में सर्वाधिक शिकायत राशन कार्ड को लेकर रही। ग्रामीणों ने बताया कि गांव में कई लोगों के राशन कार्ड नहीं बने हैं, यहां तक कि सत्यापन के बाद भी आज तक राशन कार्ड नहीं मिले हैं। जो लोग राशन कार्ड के पात्र हैं उन लोगों के राशन कार्ड जल्द बन जाना चाहिए। डीएम नीतीश कुमार ने केंद्र व राज्य सरकार के वृद्धावस्था पेंशन, विधवा पेंशन, स्वास्थ्य से संबंधित योजनाओं के बारे में बताया। इस दौरान डीएम बरेली नीतीश कुमार, CMO Bareilly, SDM Baheri Sudhir Kumar आदि अधिकारी मौजूद रहे। बहेड़ी से रवि शर्मा की रिपोर्ट।